अलो नमस्कार दोस्तों चलिए मैं आज बताने जा रहा हूँ आपको कंक्रिट पंप के इंटर्व्यू के बारे में अक्सार पुछे दाने वाले सवाल जब भी आप कहीं जाते हैं तो पहले आपका सवाल जो होता है वह बोल देते हैं पेमेंट में भी भां ऩ्लिएव लेकिन ऑफ हो छल्या कांव को शुल्दद बहुता है तो उस्तिति में आपको नहीं रखतेगा इस स्तिति ने जक्ते बाद losing इतना है उसके वाल के बारे में पूछता है क्या पहला सब लेना में फंप 1 मिन घर जो उस स्थिति में आपको जबाब देना है एक मिनट में 21 से स्टॉक लेता है और कम जादा भी होता है जैसे उसका रणिंग पर निर्भर करता है लोग फाइपलाइन है और आपका जो एरजेस्टिंग है उसको हम कम करके रखते हैं तो एस्टॉक कम रहता है बरहते हैं तो तो और फॉट करने के बाता है और क्को यह जाइन वहां कैश्च करना है उसको स्थाब करने के बदेखना है इसको नहीं में पर कणकर सब choir उसके बाद आपको इनजेनटोर द कम्याइड है उसको देखना है कितना हैuddy दिखने के बाद भी आप उसको चालू कर सकते हैं यह सब द्रू में बात रिहकं श् facilitism कर सकते हैं और उसके बाद जो है आपका ताम स्सowa Step 1944 जो है यह पूछने बाद आपको तीसरा चक्सक्ता है तो apply पैप लेंग में कौन कुन से पाइप होते हैं चली दूस्तों तो बता यह वाईप के बारे में यह है एक मीटर यह मेंड पाइप देख लिजी अचासे वह साट का बंद है और ये पंदरा का बंद है तो देख लिए 55 का है और इथार यह देखिए यह 45 है और ये 90 का बेंड है ये बाला और तीन मीटर पाइप ये हो गया आपको तीन मीटर और उसके बाद ये आपका दो मीटर हो गया ये जो पाइप है ये उधर रखा हुआ शाट के बेंड के निचे दो मीटर चलिया और सलेंडर के बारें बता रहें सलेंडर चार होते हैं दोठो ये रेम सलेंडर होते हैं और दोठो आगे है ये स्विंग सलेंडर होते हैं ये दोनों स्विंग सलेंडर है रोकवाल को स्विंग करता है और चलिया अभी लक्तिक के बारें बताते हैं जो पूछा जा सकत तो यह remote है remote का तीन बटन होता है एक से आगे जाएगा दिखा रहे हैं आपको एक स्विच दबनेस आगे जाएगा एक स्विच से stop होगा एक स्विच से back आएगा इस चीज को ध्यान रखना है उसके बाद यह दिकाउम नहीं करेगा तब आपको इस पलक को खोड़ देना है ख आपको पाइप जाम हो सकता है रोक वाल रुकेगा तब ही इसको हलका बैक लेके फिर आगे दबा देजिएगा चलने लगेगा तो यह समझ गया है तो एक और तरीका होता है जो आप जब यह सब काम नहीं करेगा इलेक्टिक फॉल्ट हो जाएगा पूरा काम नहीं करेगा दूसरी स्थिति में आपको बता रहें यह लिवर है एक ठो इस लिवर को आगे दाबने से आपको माल आगे जाएगा और पीछे खिचने से माल प्याक आएगा यह होगी आपका जब कोई भी इलेक्टिक फार्ट काम नहीं करेगा तब यह काम करेगा आखिर आशा हुआ क्य यह लट्रिक फार्ट होने का कारण क्या है तो यहां देंकि एक दास नवमट जो है इधर लाल बला दास नममर फ्यूज रहता है इसको देखना है यह खराब हो जाता है और एक फोईस में सीशा का फ्यूज रहता है इसमें बंद रहता है तो गोलने से आपको निकल जाएग उसको देखना है यदि इतको चुल्प बिए you噹 जूड़ा रहेगा तब भी कम नहीं करेगा और जब आपका ये सब जो है इस सम्ने देखिएगा जब स्वीत आप बद्ती जलेगा बद्ती नहीं जलेगा इस सम्ने الحiad होता है पंप का कम रहेगा तो तब बरहना है ज्यादा रहने से नहीं बरहना है क्योंकि ज्यादा बरहने से पार देगा आपका पूरा परेसर हो जाने से आप कहिएगा क्या सिखा दिये खरब हो गया जिसलिए चागलती नहीं करना है ध्यान से कम करना है तो चलिए आपको यह जानका जो है इधर यह सब हैडूळुक परिशर देखने के लिए है कितना ले रहा है और यह आपका रेम में यह दिसेली बगए रहेगा तो साफ कर देना है और उसके बाद पानी भर देना है अच्छी तरह सी इसका ध्यान रखना है पर दे इसको चेक कर ला है और यह डीजल टंकी ह है 2040 का डल आएगा तो ये बात को धियान रखना है ये भी पूछा जा सकता है पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे आगले वीडियो में तब तक के लिए जया हिन जया भारत धन्यवाद